कडाके दी ठंड ते संगनी तोंद लोकां दा बार निकलना मुश्किल होया पया है फिल हाल लोक चिंतित ने के ए ठंड किन्ने के देन तांग करेगी खोदनू लाएके नी अपने बच्चे नू लाएके ते कारदे विच पैठे बजुर्गाणू लाएके क्योंकि जिन्नी ठ अडली किन्ने कि सुरक्त ने कि निक तो अनू चंता ते कि ना गत्यान देन दी लोड आएदिली तो अनू एक्जक्ट सही जानकरी दे सकता है मौसम विपाग क्योंकि मौसम विपाग दे आंकडे हाल फिरहाल जड़े चकीते जान देने तक रिप-क्रिप सही इसाबत होन द यहां तक धूंद का सवाल है यह कल तक तो continue रहने वाला है पंजाब हरियाना और चंडिगर में यह कल तक धूंद कंटिनू रहने वाला है आज हमने औरेंज वालिंग दी हुई है कल हमने थोड़ी वालिंग कम की हुई है यलो वालिंग है लेकिन जहां तक आज और कल धूंद तो continue रहेगा और पर्सों से इसकी intensity घटनी शुरू हो जाएगी लेकिन अगले पांस दिनों तक आपको धूंद continue रहने वाला है हां लेकिन इतना बात जरूर है कि पर्सों से इसकी intensity कम हो जाएगी और जो अभी बिल्कुल सूरज नहीं दिख रहा है तो पर्सों से सूरज देखना सुरू हो जाने की संभावना है तो पर्सों से हम समझते हैं कि आपको धूंद के मामले में थोड़ी राहत मिलनी सुरू ह हां बिल्कुल बिल्कुल जहां तक धूंद का सवाल है धूंद तो पड़ेगी ही लेकिन जैसे कि आप कल पर्सों मदब की दो तीन दिनों से इतनी खराब थी इतनी खराब थी कि ट्रेवल करना भी मुश्किल हो रहा था ऐसी सिच्वेशन आपको पर्सों से नहीं दा जाए को हैंगी अभी आज के दिनों में या फिर करल या फिर पर्सों जो मारक जो ठंड पढ रही है इसका मेजर रीजन दौंद ही है अभी दौंद इस तरीका से पढ रही है कि सूरज की किर्णे जो है जमीन पर पहुंच नहीं पा रही है धूफ बिल्कुल नहीं निकल रहा है जिसके चलते क्या हो रहा है कि surface जो जमीन की heating नहीं उपा रही है, जब जमीन की heating नहीं होगी तो atmosphere heat कैसे होगा, तो इसी चलते हमारा maximum temperature जो है, जो maximum temperature आपको सब्सक्राइब 21 degree होना चाहिए, 11 degree हो गया है, तो maximum temperature घट गया है, तो अभी जो main ठंड का प्रकॉफ है, यह main इसके कारण है कि maximum और minimum temperature के बीच में difference बहुत कम हो गया है, इसके चलते यह ठंड जो है, बिलकुल मारक हो गया है, किने के देन दा तुसी अनुमान जड़ा ओ तुसी ला लेने हो, और किस साथ तिकरेन हो असी सही में निगे, ते किने देन दा तुसी दासा देो कि हफ्ता तुसी कह रहे हो 5-6 देन, ता उस तो बाद भी थोड़ा बहुता आइडिया है कि ठंड जड़ी 15 दिन पह सक दिया ह देखीए जहां तक हमारा जो आफिस जो है वेदर के बारे में औभर और अनुमान साथ दिनों का देता है, जिसमें फोग गदर से रिलेटेटर हम अनुमान पंस दिनों के वख्त करते हैं, और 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 हम मलब की पूरे मन्तली रेडिक्शन भी करते हैं, लेकिन वेदर वेद और चंडीगर्ण का एक मेजर जो रीजन है मदब इधर का वेधर एफेक्ट होने का वे स्थर्ण डिस्टर्मेंट्स अच्छे वह समझनी चाहूंगा असी अक्सर देखते हैं कि करा देविचे बढ़ी ठंड पेंदी सी होन काट गी एठंड डिले हुंदी जा रही है इनना द कि मैं समा जा रहे हैं चीजां बदल रही है इसमें कोई दो मत नहीं है मौसम में तब्दिली तो आ रही है इसमें कोई दो मत नहीं है मौसम में तब्ली तब्ली बिल्कुल आ रही है क्योंकि जैसे कि मैंने अभी आपको डिसकस किया वेस्टर डिस्टर्मेंस पहले वेस्ट नहीं महिने में भी लोगों को ठंड के चलते स्वेटर पहनने का जोरत पढ़ गया होगा, आप यहां से हैं तो आपको याद होगा कि 8-9-10 जुलाई को किस तरीका से बारिष हुई थी, मौनसून सीजन में, वो मौनसून सीजन का इफेक्ट नहीं था, वो वेस्टर डिस्टर तो इसमें कोई दो मत नहीं है, मौसम में तबदिली तो आ रही है, लेकिन जहां तक अभी ठंड पढ़ने का सवाल है, मतलब कि पन्याब, भरियाना और चंडिगर में, हम नॉर्मल वेदर बिलकुल देख रहे हैं, अभी जो वेदर जो भी हो रहा हमारा minimum temperature जो है, वो नॉर नॉर्मल ठंड पढ़ रही है, लेकिन जहां तक ठंड की सवाल है, परसों से हमको दीन में थोड़ी रहत मिल सकती है, लेकि रात में भी रहत मिलने की अगले पांस दिनों तक कोई संभावना नहीं है, यह भी हो सकता है, सपोस करिये कोई western disturbance आ जाए, पांचे दिनों के बहुत यहां रखना पहेगा, कल तो अंदे से तना पहनी है, पर परसों तो तो अंद जड़ी पहेगी, जिरूर पर विजीबिल्टी थोड़ी ठीक हो जेगी, तो अंद गिना लोग काट पहेगी, सूर्ज जड़ा हैगा, परसों तो निकलना शुरू होएगा, चाए काट निकले, पर ओदे नाल थोड़ी दिन विले ठंड तो रहत मिलेगी, पर रात नू केंदे ने, केर जाईयां मोटी यां लेनियां पहेड़ी यां, कड़ाके दा ठंड हले पहेगी, एक अफ़ते दा नमान मौसम पाग दे रहा, ते एक अफ़ते तो बाद की निबड़ेगी, ओ, उस तो बाद देडियेगी, तस्वीर साफ होगी, पर फिलहाल एक अफ़ता तानू ठांड तो रहत नहीं मिलने वाड़ी, कैमरामेन अजे कुमार दिनाल, नपिंदर सिंग ब्राड, न्यूज एटीन, चंटिकर,